ग्रीन रेवोल्यूशन हमने दी, सबसे ज़्यादा माइग्रेशन भी हमने झेली। हमारी फॉर्चूनर, हमारी एंडेवर, हमारी स्कॉर्पियो उन बच्चों की अठारह अठारह घंटों की मेहनत है, खेती से नहीं ली हमने। इस खेती ने हमें कर्जे के बिना कुछ नहीं दिया, हमें दिए सुसाइड्स। हमने इस देश का पेट भरा है, आज तक भर रहे हैं। मैं जितने भी मेरे भारतीय भाई हैं जो शहरी हैं, सुबह उठ के चाय पीते हो, कौन कहाँ से आती है भाई? दूध चाहिए, कोई गोबर में घुसा है तो दूध आता है आपके घर में। आप उस कमरे में एक मिनट नहीं रुक पाओगे जहाँ से हम दूध पैदा करके भेजते हैं। आप टमाटर खाते हो, जहर हम झेलते हैं, आपको स्वच्छ साफ सुथरी सब्जी भेजते हैं। क्या खाते हो? जो भी पैसा कमाते हो क्या करते हो यार? मंत्री संतरी जितने ये आईएएस लॉबीज हैं क्या करते हैं? खाते ही हैं ना। वो खाने की फैक्ट्री हमारी है और वहाँ मेरे पास दस एकड़ है। जो बंदा कहता है कि खेती आसान है, मैं एक साल फ्री में देता हूँ, आओ करके दिखाओ, मेरी जॉब कर लो, मैं फ्री, मैं एक पैसा नहीं लूंगा यार। कोई भी बंदा जो मानता है कि खेती बहुत आसान है, मैं एक साल के लिए फ्री देता हूँ। एक बंदा ले ले, दस बंदे ले ले, मैं प्रॉमिस करता हूँ आपके चैनल के माध्यम से, लल्लन टॉप से प्रॉमिस करता हूँ, एक पैसा नहीं लूँगा एक साल का। मुझे पैदा करके दिखाओ, बातें मत करो, हम बहुत दुखी हैं। हमारी बात आज तक किसी ने नहीं सुनी। हमारे पास एक मिनट का टाइम नहीं है इस दिल्ली के लिए, हमारा दम घुटता है यहाँ पे। हम अपने खेतों में बहुत खुश हैं, हम यहाँ नहीं रहना चाहते। हम इस देश के लिए, हमारे बेटे सरहद पे खड़े हैं, हमारे भाई, हम खेतों में खड़े हैं, हम खेतों में खड़े हैं। हमारा दोष बता दो यार, हमारा हमारा दर्द समझो, हमारा एक एक दोष बता दो कि आपका ये दोष है यार, आपने ये गलत कर दिया, हम चले जाएंगे वापस। आप जॉब करते हो, काम करते हो, हर काम के लिए एक लॉ है कि आपकी, आप बंधुआ नहीं हो, आपकी मर्जी के बिना कोई आपसे काम नहीं करवा पाएगा। जो चीज़ हमने मांगी नहीं वो हमें क्यों दे रहे हो यार? आपने हमें अपने मैनिफेस्टो में वादा किया कि स्वामीनाथन की रिपोर्ट लागू करूंगा दो हज़ार चौदह में, सात साल हो गए, क्यों नहीं हुई? हम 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 हम
गलती की भिखारियों को राजा बना
हमने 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 हम साठ हम साठ करोड़ हैं, साठ सत्तर करोड़ हैं। हमारे हमारी खेती के ऊपर कितने मजदूर हैं? आप ये मुझे बताएं, जब एक ट्रैक्टर खेत में जाता है तो वो ट्रैक्टर नहीं जाता, आपकी इकॉनमी चलती है हमारे साथ। आपका डीजल, आपकी पेस्टिसाइड, आपकी फर्टिलाइज़र, आपकी जितनी दुकानदारी है, इंडस्ट्री से लेके दुकानदारी तक सब हम चलाते हैं, क्योंकि ये खेत कृषि प्रधान खेत है, देश है।
पूरी इकॉनमी लाखों करोड़ का इनकी टिकी थी, जो बोलते हैं कार की जो फैक्ट्रीज इंडस्ट्री है, जो भी इनकी है, कहाँ चली गई? प्लस में तो ग्रोथ सिर्फ एग्रीकल्चर की है। लाखों करोड़ का कर्जा लेके उस पर ब्याज ना दे के उसको माफ़ करवा के, ये है देशभक्त और हम है देशद्रोही। हमारा दोष इतना ही है भैया कि हमने देश का पेट भरा है।
भिखारियों को राजा बनाया है। छियासठ से पहले ये मंत्री लोग जो आज बैठते हैं ना, तब के जो मंत्री थे ना, अमेरिका जैसे देशों में जाकर खड़े हो जाते थे कि आपके दिए हुए पाँच डॉलर लिखा होता था कि हिंदुस्तान में, इंडिया में, भारत में इतनी फैमिली को इतने दिन के लिए खाना देंगे। और पता क्या लाते थे? लाल रंग की गेहूँ। ये बुजुर्ग बैठे इनसे पूछिए, वहाँ वो जानवर नहीं खाता था उनको, ये वो मांग के लाते थे, भिखारी थे। और आज एयरफोर्स वन से भी बढ़िया आठ नौ हज़ार करोड़ के जिस जहाज पे बैठा है ना, वो इन्हीं लोगों के है। इनके तो तुम डेली आपका सारा जो आपके जितने भी मंत्री हैं, साबका है या मौजूदा है, ये रोज आकर दस बार इनके पाँव धोकर पानी पियो ना, तो इनका then नहीं दे सकते। आपको भिखारियों से राजा बनाया है। आज आप देखिए जीएसटी की वजह से या नोटबंदी की वजह से और ऊपर से कोरोना की वजह से जो प्लस में थी, आठ प्रतिशत प्लस में थी, वो जीडीपी आज माइनस तेईस में जा रही है। किसकी बदौलत बदौलत है? इनकी, यानी कि बत्तीस परसेंट नीचे देश को ले आए। लेकिन सबसे साढ़े तीन चार परसेंट ग्रोथ थी एग्रीकल्चर की। इसीलिए अभी इनको ये जो किया, हाँ जी एक मिनट, ये जो किया गया है ना षड्यंत्र के साथ, ये मजदूरों के साथ गलत किया था कि ये लोग भूखे भूखे मरेंगे और हमारे जितनी पैसे देंगे उस पर ये लोग खुश होकर काम करेंगे। लेकिन हम लोगों ने एग्रीकल्चर की बदौलत लंगर लगा दिए उन लोगों को जिन्होंने इन्होंने हज़ारों किलोमीटर पैदल चलने के लिए मजबूर किया, उनके लिए हमने कंबल, कपड़े और लंगर का इंतजाम किया। इन्होंने क्या किया, सिर्फ से सिर्फ भूखमरी दी है। आपने दो करोड़ नौकरी की बात कही थी, कहाँ गई? आपने सबसे महाझूठे आदमी हो भाई, एक वो आपके साथ जो अमित शाह और तुम हो, आपकी जो सरकार है ना उसको आप लोग नहीं चला रहे, आपको अडानी और अंबानी चला रहे हैं। आपको जो ड्राफ्ट भेज दिया जाता है आप उसी को इम्प्लीमेंट कराने की कोशिश करते हो। किसी सिलेक्शन कमेटी के पास गया, किसी किसान यूनियन का आपके पास रेफरेंस है जिसके उसके साथ बातचीत की हो, किसी खेती माहिर का है, और तो और छोड़िए ऑल पार्टी मीटिंग है, कोई सिलेक्शन कमेटी है, कुछ नहीं, वहाँ से आता है आप उसको पा, पारित करवा देते हो। आप उनके एक नौकर की तरह काम कर रहे हो, इंडस्ट्रियल की तरह। ये नहीं चलेगा भाई, ये लोकतंत्र है, ये भी वापस लेने पड़ेंगे। और जो मजदूरों के ऊपर आपने कानून लाए हैं कि आपको तीन महीने पहले हड़ताल का नोटिस देना पड़ेगा, वो कानून भी वापस लेना पड़ेगा। और जो आपका बिजली का कानून लाए हैं वो भी वापस होगा। और जो अध्यादेश आप पराली वाला लेके आए हैं उसको भी वापस लो और स्वामीनाथन रिपोर्ट लागू करो, एक नया कानून लाओ एमएसपी के ऊपर, और किसानों के लिए कुछ अच्छा कानून बनाओ किसानों की मर्जी से। ऐसे आप कुछ हम पे नहीं थोप सकते, क्योंकि आज आ, अब जो बात है वो हिंदू मुसलमान की नहीं चल रही, अब भूख की है और भूख का कोई धर्म नहीं होता।
ताकि बाहर में मंडी खुल जाए, खुली मंडी, प्राइवेट मंडी, उससे बतालीस सौ करोड़ रुपए का मार्केट कमेटी का नुकसान होगा, मंडीकरण बोर्ड का हमारे पंजाब का।
बहुत सारे जो काम कर रहे हैं वहाँ पे उन लोगों का नुकसान हो।
बीस लाख जो मजदूर हैं मंडी में काम करते थे उनका नुकसान होगा और पचास हज़ार से ऊपर जो आड़ती थे एजेंट्स उनका नुकसान होगा, उनका धंधा।
सरकार तो आड़तियों को बिचौलिया बोलती है, कहती है वो तो पैसे खा रहे हैं बीच।
बिल्कुल गलत बात है। वो किसानों को है एटीएम कार्ड, हम मजदूरों के एटीएम कार्ड हैं किसान, और वो उनका भी धंधा चौपट हो जाएगा। उन्होंने बहुत मंडी पे खर्च किया है, अपना फड़ लगाया है, अपना फर्श लगाया है, अपना पैसा लोगों में खिला रखा है। और पचास हज़ार से लेकर साठ हज़ार मनी में जो हमारे पंजाबी मंडियों में काम करता, उनका सारा धंधा चौपट हो जाएगा, उनका परिवार भूखा मर जाएगा। हम उसके बारे में सोच रहे हैं। ये बिल्कुल ये कानून जो बिल्कुल गलत है। पब्लिक का पब्लिक का होगा, जिसमें जिनमें विद्यार्थी, मीडिया वाले, दुकानदार, मजदूर और और बहुत हमारे भाईचारे मुलाजिम वर्ग हो गया, औरत वर्ग हो गया, सबका नुकसान होगा। ये क्या करेंगे, ये एक ही लॉज में, एक ही साइलो में पूरे पंजाब का जो अनाज है उसको स्टोर करेंगे और हरियाणा का एक एक ही लॉज एक ही साइलो में स्टोर करेंगे और मध्य प्रदेश का एक साइलो में स्टोर कर, स्टोर करेंगे, उत्तर प्रदेश का एक साइलो में स्टोर स्टोर करेंगे। और माल को जो साइलोज है न्यू टेक्नोलॉजी के, चार चार साल उसमें कनक जो गेहूँ खराब नहीं होता, उसको स्टोर करके रख लेंगे। अकाल जैसी परिस्थिति बना देंगे। जब अकाल पड़ गया, आपसे मीडिया वालों से, विद्यार्थियों से, सारे वर्गों से दो सौ रुपया किलो का भी मांगे तो आप देंगे। भूखे मरते क्या करोगे आप? नोट तो नहीं खा सकते ना, खाना खाना पड़ेगा, भोजन खाना पड़ेगा। और जब इनका मर्जी हो गया कि हमारे सामने कोई छोटा व्यापारी उठ रहा है, ये सारे का सारा माल मंडी में गिरा देंगे लेकर खुली मंडी में, और धंधा चौपट कर देंगे। छोटे व्यापारी को ये उठने नहीं देंगे, ये जमने नहीं देंगे। और जो किसान जो खेत, मेरे पास पचास एकड़ से ऊपर ज़मीन है, मेरे पास पंजाब में कपूरथला जिला में सुल्तानपुर लोधी तहसील में पचास एकड़ से ऊपर ज़मीन है। मेरा ब्रदर पच्चीस साल से जर्मनी में है, नेशनल है, जर्मन नेशनल। मैंने ये इस कानून से मेरा इतना मन ख़राब हुआ, मैंने अपना बेटा कनाडा भेज दिया। मेरे को फ्यूचर जो है अंधा दिख रहा है फ्यूचर। ये काला कानून है बहुत। जैसे हम चाहें, हम बड़े जिम्मेदार हैं गांव में, हम चाहें कि हम लोगों का अनाज इकट्ठा करके हम स्टोर कर लें। और ये जो अडानी है, अंबानी है, ये इतना अनाज को मंडी में क्रश कर देगा, फेंक देगा, हमारा धंधा चौपट कर देगा, बिल्कुल हमको ख़त्म कर देगा। हमको इस कानून में कुछ नहीं है। पावर एक्ट जो है लाए हैं, उसमें मेरे जो एससी भाईचारा है हमारा, हमारा गरीब तबके जो हैं, हमारे बीसी भाईचारा है, उनका इतना नुकसान होगा, उन्होंने ਛੱਡ ਹੀ ਗੱਲ।